हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी। आप सभी की डिमांड पे ये वीडियो आ चुकी है। काफ़ी दिनों से काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स मेरे को बार बार यही कमेंट्स कर रहे थे कि सर हमारी रैंक्स है वो बहुत ही कम है JEE mains के अंदर, तो उसके बेस पे हमें क्या कोई एनआईटी जब वो मिल सकती है, कोई पॉसिबल है कि हमें किसी एनआईटी के अंदर एडमिशन से वो मिल सकता है। तो हाँ, उसी के बारे में हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। कुछ मैं आपको एन आई टी जब उनके नाम बताऊँगा और कुछ और भी चीज़ें जो इंटरेस्टिंग चीज़ें वो भी मैं आपको एक्सप्लेन वो करने वाला हूँ, ठीक है। तो मैं कुछ लिस्ट ऑफ कॉलेजेस लेके आया हूँ जिनके मतलब कि अगर आपके JEE mains के अंदर Low Rank है तो आपको वहाँ पे एडमिशन से वो मिल सकता है, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं हमारी इस वीडियो को बिना किसी देरी के। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले जाइए और चैनल को सब्सक्राइब वो कर लीजिए, ठीक है। इन सब चीज़ों से पहले एक चीज़ समझने की कोशिश करते हैं कि आपके जो कॉलेजेस में जब आपका एडमिशन आप लेने जा रहे हो, ठीक है, जो आपके कॉलेज में एडमिशन होता है वहाँ पे सिर्फ आपकी जो रैंक है वो मायने नहीं रखती है, ठीक है। सिर्फ मतलब ओनली ऑन वन आप कह देना कि भी हमारी रैंक है वो मायने रखती है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जब आप किसी कॉलेज में जब काउंसलिंग्स होती है तो वहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें वो देखी जाती है। फर्स्ट ऑफ ऑल कि आपकी रैंक है वो क्या है, कितनी है, उसके हिसाब से आपको किस कॉलेज में एडमिशन दिया जाएगा, ठीक है। उसी के अंदर फिर आपका ये चीज़ें भी चेक की जाती है कि आपकी कैटेगरी कौन सी है, तो उसके हिसाब से भी क्या होता है कि कई कई बार आपको अच्छे कॉलेज में एडमिशन से वो मिल सकता है, ठीक है। उसके बाद एक चीज़ और आती है जिसे हम कहते हैं एच एस और एस सी, ठीक है, एस एस, ठीक है, आ, मतलब कि जो ओ एस कहते हैं उसे, sorry, home states and other states, मतलब होम स्टेट्स में अगर आपके किसी जो जिस स्टेट्स में आप रह रहे हो उसी स्टेट्स में अगर कोई कॉलेज है उसके लिए अप्लाई किया है तो आपके चांस है कि आपको वो कॉलेज मिल जाए, ठीक है। अदर स्टेट्स मतलब कि कहीं दूसरा स्टेट्स के लिए अप्लाई किया है तो वहाँ पे, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें वो चेक की जाती है, रैंक चेक की जाती है, आपकी कैटेगरी, फिर होम स्टेट्स में हो या हर अदर स्टेट्स में हो, तो इन सब चीज़ों को एनालाइज करके आपको अभी वो चीज़ें आप समझ गए होंगे कि जैसे कि मैंने आप सभी को बता चुका हूँ जो रैंक आपके होगी और कैटेगरी होगी और जो होम स्टेट्स और अदर स्टेट्स का जो हिसाब से लिया जाता है तो उसके हिसाब से आपको किसी कॉलेज के अंदर एडमिशन है उसकी पॉसिबिलिटीज है वो इंक्रीज की जाती है, डिक्रीज की जाती है, ठीक है। तो ये भी उस चीज़ पर इफेक्ट डालते हैं। तो इस चीज़ का मतलब आप समझ मत जाना कि भी सिर्फ रैंक ही वो मायने नहीं रखती, आपकी कैटेगरी भी मायने रखती है, आप कौन से स्टेट से अप्लाई कर रहे हो, होम स्टेट से अप्लाई कर रहे हो, फिर अदर स्टेट से अप्लाई कर रहे हो, तो वो चीज़ें भी मायने रखती है। अब हम आते हैं इस वीडियो के जो मेन टॉपिक है, अभी हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं जिन स्टूडेंट्स की रैंक है वो सेवेंटी थाउजेंड से अबव है, तो उन स्टूडेंट्स के लिए हम यहाँ पे कुछ कॉलेजेस वो लेके आए हैं, वो भी एनआईटी की कॉलेजेस, ठीक है। अब यहाँ पे एक बात और मैं आप सभी को एक्सप्लेन कर देता हूँ ये सब कुछ बताने से पहले कि जो ये जो मैं रैंक जो मैं बता रहा हूँ ये लास्ट ईयर की है, मतलब लास्ट ईयर जो क्लोजिंग रैंक रही है इन इन कॉलेजेस के अंदर, तो इसके हिसाब से है। और एक बात और बताता हूँ, जोसा के अंदर हमारे वन से लेके सिक्स राउंड होते हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि आपको फर्स्ट राउंड में ये कॉलेजेस वो अलॉट हो जाए, वो ही ब्रांच है वो अलॉटमेंट हो जाए, तो आपको राउंड सिक्स में भी जाके वो ब्रांचेज है वो मतलब वो कॉलेज है वो आपको अलॉट है वो हो सकता है। तो सिचुएशन है वो आपको वन से सिक्स तक आपको ट्राई करते रहना है, तब जाके आपको वो कॉलेज में सीट्स है वो मिल सकती है, ठीक है।
और उसके बाद एक चीज़ और आती है जो इंपॉर्टेंट होती है, वो ये कि ज़रूरी नहीं है कि जो कॉलेज आप चाहते हो उस कॉलेज के अंदर वही ब्रांच आपको मिले, मतलब ये ज़रूरी भी नहीं है। पॉसिबिलिटीज़ ये रहती है कि बस आपको काफ़ी ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जिनको सिर्फ ये है कि हमें कोई भी कॉलेज है उसके अंदर कोई भी ब्रांच है वो मिल जाए, ठीक है। तो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो है। तो यहाँ पर हम कुछ एक्सप्लेन कर देता हूँ, कुछ लिस्ट ऑफ कॉलेजेज है जो 2020 के डाटा के हिसाब से है, ठीक है। अब यहाँ पे सबसे पहले अगर हम बात करें, यहाँ पे एनआईटी जालंधर है, जहाँ पे one one lakh seventy two thousand approximately जो यहाँ पे रैंक है वो उसके हिसाब से यहाँ पे कैंडिडेट्स को यहाँ पे सीट मिली थी। वो भी कौन सी ब्रांच के अंदर, यहाँ पे देखिए ब्रांचेज है वो यहाँ पे आपको ना तो सीएस मिलेगी, ठीक है, यहाँ पे आपको ब्रांचेज है कुछ अलग ब्रांचेज है वो देखने को मिलेगी। ये भी चलो इंपॉर्टेंट ब्रांचेज है, ठीक है। जैसे एनआईटी दिल्ली के अंदर अगर जालंधर की अगर आप बात करें तो यहाँ पे एक लाख सेवेंटी टू थाउजेंड अगर किसी स्टूडेंट्स की रैंक थी लास्ट ईयर तो उसको यहाँ पे टेक्सटाइल टेक्नोलॉजी के अंदर एडमिशन से वो मिल गया था। लेकिन कंडीशन ये थी कि जो कैटेगरी उसकी अगर ओबीसी एनसीएल में हो तभी, ठीक है।
अब ये नंबर याद कर लीजिए 8400400400। चाहे आपका क्वेश्चन हो, मैथ का हो, फिजिक्स का हो, केमिस्ट्री या बायोलॉजी का हो, सबके प्रॉब्लम्स या डाउट्स का आपको सोल्यूशन मिलेगा आपको अपने व्हाट्सअप नंबर पे। अभी आपको ये नंबर है वो याद कर लेना और सेव कर लेना अपने मोबाइल नंबर में 8400400400। और आपको अपनी चैट ओपन करनी है, जो भी आपको क्वेश्चंस में प्रॉब्लम लगे उस क्वेश्चंस की आपको फोटो क्लिक करनी है, crop कर लेना, विद इन 5 सेकंड के अंदर आपको उसका Video Solution मिल जाएगा। क्वेश्चन चाहे आपका 6 से लेकर 12th, NEET, IIT, JEE और CBSE बोर्ड या अदर किसी भी स्टेट्स बोर्ड का हो, सबके सॉल्यूशंस मिलेंगे। बस आपको 8400 400 सेव कर लेना है। बाकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहां पे आप जाकर।
अब जनरल और उनके बारे में हम कह नहीं सकते कि उनकी कितनी रैंक पे यहाँ पे एडमिशन से वो मिल सकता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट बात करें तो एनआईटी अगरतला है। यहाँ पे एनआईटी अगरतला के अंदर तीन लाख एटी नाइन थाउजेंड यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली अगर किसी की स्टूडेंट्स की रैंक है तो यहाँ पे उसको प्रोडक्शन इंजीनियरिंग में ओपन जितने भी कैंडिडेट्स हैं, मतलब वो जहाँ पे जनरल आ गया, ओबीसी आ गया, सभी कैटेगरीज आ गई, तो उन सभी स्टूडेंट्स को यहाँ पे एडमिशन से वो मिल सकता है। तो इस बार भी अगर कोई स्टूडेंट्स एनआईटी अगरतला के अंदर एडमिशन चाहता है तो अगर उसकी रैंक काफ़ी ज़्यादा है, मतलब काफ़ी लो है उसकी रैंक अगर हम बात करें, तो वो यहाँ स्टूडेंट्स आके ट्राई कर सकता है, उसको यहाँ पे इजीली एडमिशन से वो मिल जाएगा, ठीक है। हाँ, ये ज़रूरी नहीं है कि राउंड 1 के अंदर ही मिले, 2 के अंदर मिल सकता है, 3, 4 या 5 के अंदर भी मिल सकता है, ठीक है। उसके बाद एनआईटी गोवा है, यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे दो लाख ट्वेंटी वन थाउजेंड जिस स्टूडेंट्स की रैंक थी लास्ट ईयर, उसको यहाँ पे ट्रिपल ई के अंदर एडमिशन मिल गया था, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के अंदर, ठीक है, वो भी ओपन कैंडिडेट्स के लिए, ठीक है। तो ये एक अच्छी चीज़ है, एनआईटी गोवा एक अच्छी इंस्टीट्यूट है जो यहाँ पे अगर आप बात करें तो यहाँ पे आप ट्राई कर सकते हो और यहाँ पे आपको ट्रिपल ई मिल रहा है तो बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। उसके बाद हम नेक्स्ट कुछ और भी कॉलेजेस के बारे में बात कर लेता हूँ, मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे, ठीक है।
देखिए यहाँ पे उसके बाद यहाँ पे हमारे पास आता है एनआईटी हमीरपुर, ठीक है। यहाँ पे एक लाख फोर्टी थ्री थाउजेंड है, यहाँ पे आपको इंजीनियरिंग फिजिक्स मिल रहा है, तो बहुत ही अच्छी चीज़ है। आज के टाइम में काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में है इंजीनियरिंग फिजिक्स है, वो काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स इस चीज़ के लिए प्रेफर भी करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे देखिए ओबीसी एनसीएल वाले कैंडिडेट्स ही अगर उनकी रैंक इतनी है तो वो अप्लाई कर सकते हैं। बाकी अगर हम जनरल की बात करें तो यहाँ पे आप इंक्रीज कर सकते हो, इसके अंदर डिक्रीज कर सकते हो इस रैंक के अंदर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जिन स्टूडेंट्स की रैंक यहाँ पे आप अप्रोक्सीमेटली मान के चले ना, जिनकी चार लाख से मतलब चार लाख से अबव है उन स्टूडेंट्स की रैंक, तो वो एनआईटी मेघालय में जा सकते हैं, वहाँ पे उनको ट्रिपल ई मिल सकती है, मतलब इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग है वो मिल सकती है। कैटेगरी का कोई मायने नहीं है। जिन स्टूडेंट्स की रैंक फोर लाख से अबव है वो एनआईटी मेघालय में अप्लाई कर सकते हैं, वहाँ पे उनको ट्रिपल ई मिल सकती है। मे बी उनको और भी ब्रांचेज है वो यहाँ पे मिल सकती है, ठीक है। तो उन चीज़ों के लिए भी ट्राई कर ली, क्योंकि ट्रिपल ई के लिए अगर इतनी रैंक दे रहे हैं तो आप अगर कोई भी और जैसे इंजीनियरिंग फिजिक्स अगर आप ट्राई करेंगे तो वो भी आपको ईजिली यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एनआईटी पुडुचेरी आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे भी दो lakh thirty thousand five hundred twelve यहाँ पे रैंक थी स्टूडेंट्स की, यहाँ पे उसको एडमिशन मिल गया था, वो भी मैकेनिकल इंजीनियरिंग में। दैट्स मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे इंस्टीट्यूट्स है। और एनआईटी पुडुचेरी ऐसे नहीं कहेंगे कि ये किसी, ये एनआईटी पुडुचेरी टॉप कॉलेजेस में के अंदर है वो आता है, ठीक है। तो अगर आप मैकेनिकल इंजीनियरिंग प्रेफर कर रहे हो तो एनआईटी पुडुचेरी को आप यहाँ पे ऑप्शंस में रख सकते हो, उसको अपनी चॉइस फीलिंग्स के अंदर रख सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे भी ओपन कैंडिडेट्स है। एनआईटी सिक्किम की बात करें तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे जिन स्टूडेंट्स की रैंक है अप्रोक्सीमेटली एट लाख के आसपास अगर उनकी आती है तो ईजिली यहाँ पे उनको एडमिशन मिल सकता है। वैसे एनआईटी सिक्किम के अंदर वो हमेशा ही रैंक वो लो कैंडिडेट जिनकी रैंक होती है वहाँ पे जाके एडमिशन ईजिली वहाँ पे मिल सकता है, ठीक है। यहाँ पे आप सीएससी के लिए भी ट्राई कर सकते हो एनआईटी सिक्किम के अंदर, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें एनआईटी अरुणाचल प्रदेश है, यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली वन पॉइंट एक लाख एटी सेवन थाउजेंड से यहाँ पे, वहाँ पे भी मैकेनिकल इंजीनियरिंग है। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे एनआईटी मिजोरम की बात करें तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग बहुत ही ज़्यादा इस चीज़ को ब्रांच को चूज़ करते हैं कैंडिडेट्स। और एनआईटी मिजोरम के अंदर जिन स्टूडेंट्स की रैंक अप्रोक्सीमेटली एट लाख के आसपास है तो वो यहाँ पे अप्लाई से वो कर सकता है, ठीक है। उसके बाद एनआईटी मणिपुर है जहाँ पे छः लाख के आसपास मैकेनिकल इंजीनियरिंग आपको मिल रही है यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे कुछ और भी एनआईटीज है वो आप नोट आउट कर सकते हो, ठीक है। इन सब चीज़ों से ऊपर मैं एक बात और आपको कहना चाहता हूँ कि अगर आप किसी कॉलेज के अंदर जैसे कि आ, किसी कॉलेज के अंदर एडमिशन लेने जा रहे हो तो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये रहता है कि मेरे को एक तो कि वो नज़दीक हो, नियर बाय, सभी स्टूडेंट्स ये चीज़ सोचते हैं कि वो मेरे कॉलेज नियर बाय हो, ठीक है। तो इस चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता वो कॉलेज नियर हो या फिर थोड़ा दूर हो, ठीक है। और मेन बात ये रहती है कि आपका स्टडी कैसा है, आप वहाँ पे जाके किस तरीके से प्रिपरेशन करते हो, ठीक है। तो ये चीज़ें मायने रखती है। बाकी आपको अपनी जब आप कॉलेज के लिए सिलेक्ट कर रहे हो तो सबसे पहले इन चीज़ों पे ध्यान दीजिए कि मैं कौन सा कॉलेज लेना चाहता हूँ, मैं एनआईटी जाना चाहता हूँ, ट्रिपल IT जाना चाहता हूँ, जीएफटीआई जाना चाहता हूँ, ठीक है। उसके बाद ये सोचिए कि मेरा इंटरेस्ट किस ब्रांच के अंदर है, कि मैं सिविल में, मैकेनिकल में, ट्रिपल ई में या फिर इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशंस के अंदर, ठीक है, और सीएससी के अंदर। तो इन सब चीज़ों को नोट आउट कीजिए। फिर उसके बाद आप अपनी रैंक देखिए, आपकी कैटेगरी क्या है, ठीक है, और आप किस स्टेट्स के अंदर चाह रहे हो, होम स्टेट्स के अंदर चाह रहे हो या फिर अदर स्टेट्स के अंदर चाह रहे हो। तो इन सब चीज़ों को नोट आउट कीजिए, उसके बाद आप कॉलेजेस को सर्च वो कीजिए, ठीक है। मे बी ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। इन कॉलेजेस के अंदर जो लिस्ट मैंने आप सभी को दी है, इनमें से अगर आपको कोई कॉलेजेस पसंद है तो आप उनमें से चूज आउट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे दो मैंने कॉलेजेस वो यहाँ पे सिविल इंजीनियरिंग के भी बताए हैं, तो यहाँ पे आप सोच सकते हो इनके बारे में, ठीक है। और बाकी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि एनआईटी के बाद आप किस कॉलेजेस के बारे में जानना चाहते हो। ट्रिपल आईटीज़ की भी हम वीडियो लेके आएंगे, जीएफटीज़ की भी लेके आएंगे, ठीक है। तो thank you, keep learning and keep watching my channel.